वेल्कम टू दियाशिमा शोओ हाला कि भारत में 21 दुनों का लॉकडाउन कर दिया गया है इसके बावजूद भी ऐसा नहीं है कि कोरोना का खत्रा टल गया है जंग तो अभी शुरू हुई है ये वो जंग है जिसमें बड़े से बड़े और शक्तिशाली देश भी अभी तक इस जंग पे फते नहीं कर पाए बाकी देशों में फैले कोरोना वाइरस पे स्टडी के अनुसार अगर कोरोना वाइरस 80% लोगों को हलका बिमार यानि की mild attack ही करता है तो फिर भी दुनिया भर में इतनी मौते क्यों हो रही है आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कुछ एहम जानकारी कि कोरोना वाइरस एंफेक्टेड पेशिंट कौन कौन सी स्टेज से गुजरता है और किस स्टेज पे मरीज की मौत हो जाती है अगर आप इस तरह की trusted and verified informative वीडियो देखना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे चानल को subscribe कर लीजिए सबसे पहले incubation period के वारे में जान लेते हैं इसका मतलब ये है कि किसी व्यक्ती के infected होने और उसके अंदर लक्षन शो होने में कितना समय लगता है ये वक्त होता है जब वाईरस शरीर में अपनी जगा बनाता है वाईरस शरीर के cells में घुस कर उन पर काबू पा लेता है कोरोना वाईरस शरीर में आता है जब आप सास के जरिये जाने अंजाने इस वाईरस को inhale कर लेते हैं या फिर संक्र में जगा या चीज छू लेते हैं, पहले ये हातों द्वारा मू तक, फिर मू, कान, नाक और आखों के जरिये शरीर में घुस जाता है, सबसे पहले ये फेफडों पर अटाक करता है और बस वहाँ कोरणा वारस फैक्टरी बना कर नए वारस पैदा करता है और धीरे-धीरे शरीर के बाकी ओर्गन तक पहुंच जाता है और डामिज करता चला जाता है शरीर में इस वारस के सिम्टम्स शो होने शुरू हो जाते हैं, सिम्टम्स को बॉडी में शो होने में 2-14 दिनों तक का टाइम लग सकता है यूं तो ये इंक्योबेशन पीरेड यान की mild stage पर क्या होता है शुरुवाती stage पर तो व्यक्तिव बिमार नहीं होता है और कुछ लोगों में तो लक्षन कभी देखते भी नहीं 10 में से 8 लोगों में COVID-19 का संक्रमनंट mild होता है और लक्षन होते हैं तेज, बुखार और सूखी खाजी शरीर में दर्ट, गले में खराश और सरदर्ट भी हो सकता है लेकिन जरूरी नहीं है कि ये सभी लक्षन दिखें हलके सिम्टम्स को बेडरेस से, लिक्विड पीने से और पैरसेटरमॉल से ठीक किया जाता है यहां तक तो हॉस्पिटल की जरुरत नहीं होती यह स्टेज एक हफ़ते तक रहती है, जातर लोग इस स्टेज पर recover हो जाते हैं क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम इस वाईरस को हरा देता है इस mild वाईरसे जातर जवान लोग या फिर जिनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉग होती है, वही recover कर पाते हैं अब बात करते हैं, शिवेर स्टेज पर शरीर में क्या होता है? इसमें कुछ लोगों की सिचुएशन गंभीर हो जाती है, गंभीर वाली सिचुएशन उन लोगों की होती है, जिनका इम्यून सिस्टम वीक होता है, असान भाशा में समझा जाए तो जैसे ही दिमाग को पता च सान होने लगता है, धीरे-धीरे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, कुछ लोगों को तो वेंटिलेटर तक ही जरूत पड़ जाती है, इस स्टेज में कुरोनावारस के पेशेंट्स का आकड़ा 14% के करीब होता है, अब बात करते हैं कि क्या होता है critical stage में, अनुमान है क सरफ 6% लोग ही अभी तक critically बिमार हुए हैं, इस stage तक शरीर हार चुका होता है और मौत के chances बढ़ जाते हैं, ये तब होता है जब शरीर का blood pressure बहुत जादा गर जाता है और शरीर septic shock में चला जाता है, शरीर के organs काम करना बंद कर देते हैं, डॉक्टर्स का कहना है कि हर संब कुशिश करने के बाद भी लोगों की जान बचाना मुम्किन नहीं हो पाता, जो लोग पहले से ही बिमार होते हैं या फिर बड़े बुज़ुर्ग जिनका immune system weak होता है, वो लोग इस stage में पहुँचते हैं, तो आप सभी अपना ध्यान रखे, social distancing का पालन करें और updated रहने के अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वेट किस चीज़ की है, जल्दी से कर लीजे, आपको कोई सवाल हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम हेंडल दा आश्यमा शो पर मेसेज करके पूच सकते हैं, तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में